प्रिय युवा साथियों, जय हिंद। मध्यप्रदेश के युवाओं के लिए एक बहुत ही बढ़िया अवसर उपलब्ध हुआ है। इस अवसर का लाभ उठाते हुए आप बहुत कुछ सीख भी सकेंगे और साथ ही साथ छह महीने तक आठ हजार रुपया प्रतिमाह स्टाइपेंड की राशि भी प्राप्त कर सकेंगे। है ना आम के आम और गुठलियों के दाम की व्यवस्था। इस व्यवस्था को कहते हैं अर्न वाइल यू लर्न. यह शानदार अवसर हमें मिल रहा है एक प्रतिष्ठित संस्थान के माध्यम से। इस संस्थान का नाम है अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान भोपाल। यह संस्थान एक प्रोग्राम संचालित करता है। इस प्रोग्राम का नाम है मुख्यमंत्री youth internship for professional development. इसी प्रोग्राम के अंतर्गत युवा इंटर्न्स की नियुक्ति करने के लिए विज्ञप्ति या सूचना जारी की गई है। यदि आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन प्रारंभ हो गए हैं। आज यानी 2 जुलाई से आवेदन करना प्रारंभ हो गया है। आवेदन करने की लास्ट डेट 10 जुलाई 2023 है। आवेदन कौन कर सकता है? यदि आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया है और इसमें आपको कम से कम 50 प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। हाँ, आपकी उम्र 18 वर्ष से लगाकर 29 वर्ष के मध्य होना चाहिए। साथ ही साथ जो इसके लिए पढ़ाई निर्धारित की गई है वह पढ़ाई आपने पिछले दो वर्षों में ही पूर्ण की हुई होना चाहिए। यदि इसके पहले आपने पढ़ाई की हो, चाहे आपकी उम्र 29 वर्ष या इससे कम हो रही हो, तो भी आप आवेदन नहीं कर सकेंगे। बहुत सरल भाषा में कहें तो आप ऐसा समझिए, यदि आपने 2021 में या 2022 में या 2023 में या तो ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा 50 प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण किया है तो आप आवेदन कर सकेंगे। यानी इसके लिए आवेदन करने हेतु न्यूनतम जो शैक्षणिक अर्हता तय की गई है वो है ग्रेजुएशन। यानी आपने बीए, बीकॉम, बीएससी, बीएचएससी, बीबीए इस तरह का कोई कोर्स कंप्लीट कर लिया है 2021, 22 या 23 में 50 प्रतिशत अंकों के साथ, तो आप आवेदन कर सकेंगे। यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है जैसे एमए, एमकॉम, एमएससी आदि, और वह आपने 21, 22, 23 में से किसी वर्ष में किया है तो भी आप आवेदन कर सकेंगे। इसी तरह से मान्यता प्राप्त यदि आपने पीजी डिप्लोमा किया है इन तीन वर्षों में से किसी वर्ष में, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। यदि मान लीजिए कि आपका ग्रेजुएशन 2019 में हुआ, लेकिन यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन 2022 में किया तो फिर आपके वर्ष की गणना 2022 के आधार पर की जाएगी। यह लाभ मिलता है पोस्ट ग्रेजुएशन करने का।
आवेदन कैसे करेंगे? आवेदन आपको ऑनलाइन करना है, या तो आप स्वयं कर लीजिए या फिर आप एमपी ऑनलाइन में संपर्क करके अपना आवेदन करने का कार्य पूरा कर लीजिए। सिलेक्शन कैसे होगा आपका? जो रूल बुक जारी की गई है संस्थान के द्वारा, उसमें उल्लेख है कि साक्षात्कार के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। यानी जब आप अपना आवेदन कर लेंगे तो उसके बाद आपको सूचित किया जाएगा, निर्धारित दिनांक, समय और स्थान आपको बताया जाएगा कि आप यहाँ पर उपस्थित हो जाइए और वहाँ आपको इंटरव्यू की प्रक्रिया से गुजरना होगा। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे? तो इसमें सबसे पहली बात तो यही है कि आपका नवीनतम फोटोग्राफ होना चाहिए, साथ ही साथ उस जिले का मूल निवासी का प्रमाण पत्र होना चाहिए जिस जिले के लिए आप आवेदन कर रहे हैं। शैक्षणिक योग्यता से संबंधित अंक सूचियां आपकी चाहिए। इसके अलावा यदि आपके पास कोई और डॉक्यूमेंट्स हो, जैसे यदि आपने कोई कार्य किया है या कर रहे हैं उसका अनुभव प्रमाण पत्र हो, एनसीसी, एनएसएस आदि से संबंधित कोई डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो तो वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स के तौर पर आप प्रयोग में ला सकेंगे। अच्छा, क्या फायदा होगा इससे? जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको छह महीने तक काम करने और सीखने का अवसर मिलेगा। आप प्रति माह आठ हजार रुपया स्टाइपेंड की राशि प्राप्त कर सकेंगे। इस तरह से छह माह में आपके पास अड़तालीस हजार रुपये की राशि हो सकेगी। साथियों, आपका स्वस्थ होना अत्यंत आवश्यक है। साथ ही साथ यदि आपके पास वाहन हो तो और भी बहुत अच्छी बात होगी। मोबाइल होना भी आपके लिए ज़रूरी होगा जब आप कार्य करने के लिए जाएंगे, क्योंकि कार्य करने के लिए आपको फील्ड आवंटित किए जाएंगे जहां पर जाकर आपको निर्धारित कार्य को संपन्न करना होगा। अब आप यह जानना चाह रहे होंगे कि कितने युवाओं को इस योजना के तहत इंटर्नशिप करने का मौका मिलेगा। तो इसका सरल गणित आप ऐसे समझ लीजिए कि मध्य प्रदेश में कुल 313 विकासखंड हैं। प्रत्येक विकासखंड के लिए 15 इंटर्न्स की नियुक्ति की जाएगी। यदि हम गुणा करते हैं तो जो कुल संख्या आती है वह आती है चार हजार छह सौ पंचानवे, four thousand six hundred and ninety five interns पूरे मध्य प्रदेश में नियुक्त होंगे। है ना बहुत बड़ी संख्या? तो अब आप अपने जिले के अनुसार हिसाब लगा लीजिए। जैसे उदाहरण के तौर पर मध्य प्रदेश का एक जिला है बड़वानी, जहां से यह वीडियो तैयार करके आप तक पहुंचाया जा रहा है। बड़वानी जिले में कुल मिलाकर सात विकासखंड हैं। प्रत्येक विकासखंड के लिए पंद्रह इंटर्न्स के हिसाब से सात विकासखंड के लिए होते हैं 105 इंटर्न्स। तो बड़वानी जिले से 105 युवाओं को मौका मिलेगा। वे आवेदन करेंगे। आवेदन करने की प्रक्रिया के पश्चात साक्षात्कार की प्रक्रिया से गुजरेंगे और वे अपनी प्रतिभा से, अपने उत्तरों से, अपने प्रदर्शन से, अपनी बॉडी लैंग्वेज से सिलेक्ट होंगे और सिलेक्ट होने के बाद फील्ड पर काम करने के लिए जाएँगे। क्या इसके पहले भी इंटर्न्स की भर्ती हुई है? जी हाँ, मध्य प्रदेश में इसके पहले भी इंटर्न्स की भर्ती हो चुकी है। एक बैच अपना कार्य संपन्न कर चुकी है। अब यह दूसरी बैच के लिए चयन की या नियुक्ति की प्रक्रिया है। हर छह माह में आपके लिए नए चयन का अवसर उपलब्ध होता है। तो यह दूसरी बैच है। दूसरी बैच के लिए आप आवेदन कर रहे हैं और इसमें सिलेक्ट हो जाने के बाद छह महीने आप काम कर सकेंगे। इस योजना के तहत जो इंटर्न्स सिलेक्ट होंगे उन्हें मुख्यमंत्री जन सेवा मित्र कहा जाएगा। करियर एडवाइस चैनल पर इस योजना से संबंधित वीडियो की एक श्रृंखला बनाई जा रही है। उस श्रृंखला का यह पहला वीडियो है। अगले वीडियोस भी आप तक पहुंचेंगे, जिसके माध्यम से आप और महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त कर सकेंगे, इंटरव्यू की तैयारी कर सकेंगे। संभावित प्रश्न क्या हो सकते हैं उनकी जानकारी आपको दी जाएगी, उनके मॉडल आंसर क्या हो सकते हैं वो भी आपको बताए जाएंगे। तो अब आप देर मत कीजिए, शीघ्रता से ऑनलाइन सेंटर पर जाकर या अपने स्वयं के मोबाइल के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन कीजिए। आवेदन करने के लिए जिस लिंक का आपको उपयोग करना है वह आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देखिए। इस लिंक का उपयोग करते हुए आप आवेदन करने की प्रक्रिया संपन्न कर लीजिए। यदि आवेदन करने में आपको कोई कठिनाई आ रही है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप उसका उल्लेख कीजिए। हम उस कठिनाई का समाधान या तो कमेंट में उत्तर देकर या फिर उससे संबंधित एक वीडियो बनाकर आपको ज़रूर ही देंगे। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए, सदा इसके साथ बने रहिए, बहुत लाभ में रहेंगे। मुझे महत्वपूर्ण बात आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।